ऐसे कितने गाये हैं अच्छा ये 22 जोस्तों ये 22 का एक लट्टू है और ये किलो में किसा आप से मिलता है 660 रूपए किलो मिलता है यदिश्ट वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप वल्कम माई यूटूब फैमली आप सब का स्वाधद है मारे चैनल पर जिसका नाम है इलके ओ मस्ती तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप सब के लिए बहुत ही खास है क्योंकि आज मैं आगया हूँ कानपूर तो कानपूर में आज मैं आया था कुछ खास करने के लिए लेक शूट करूंगा इससे पहले भी एक दिन आ चुका हूँ लेकिन कुछ उस समय भी कुछ ऐसी बात हुई कि मुझे वापस जाना पड़ा और आज भी मैं कानपूर आया हूँ तो मैंने ध्यान ने दिया आज संडे था और संडे में संडे में यहां की मार्केट जो है वो इसमान पूर के ठकू के लटू जहां पर काफी लोग जाते हैं और काफी लोग पसंद करते हैं तो आइए चलते हैं दोस्तों पहली बार अगर हमारे चैनल पर प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबालें तक कि जैसे ही मैं वीड वीडियो की नोटिफिकेशन आपक पहुंच जाए कि मैं कार से रिलेटेट और प्रॉपटी से रिलेटेट वीडियो बनाता हूं और उसके बाद लाइफस्टाइल व्लॉग को आईए मेरा तो चलते हैं दोस्तों हम लोग आ चुके हैं यह देखे हैं ठक्गू के लट्टू यानि बदनाम लट्टू जो कि एशुरिया राय की शादी में भी पहुंचे थे यह देखे और आईए हम लोग भी खाते हैं है कितने गया है कि 120 दोस्तों यह 22 का एक लट्टू है और यह किलो में किस यह दाफ से मिलता है छेसो साट रुप किलो छेसो साट रुपय किलो मिलता है अ है लगवद किटने पुरानी शॉप हो गी है 50 साल पराणी पाछास साल से मंदभ यहां पर है काफी पराणी शौप है अब यह पंदरा-बंदरा वाले बी लड़ू हम लोग ले चुके हैं काफी अच्छा टेस्ट है का कि लड़ू काफी टेस्टी है 22 वाला यदा है, अइसा बाई? को यह सेथे काजुुअ को लटू है काजुऊ है मातनब होसं विछ मिद्ला में नहीं रोड़ा है तो इदर हो जब भी आया है तो बाइस वाला एक खाएं के बाइस वाला जाला भी खाएंगे बाइस वाला जाला भी खाएंगे अचे कुल्फी है बना रहा है तो यह कुल्फी बनाई जा रही है यहां पर देखें अब यह कुल्फी भी बिखती है यहां पर किन्ने की हाफ किलो के साफ से कुल्फी किलो के साफ से मिलती है देखें बना रहे हैं आपर खक्दू के लटू के पास ही है अभी यह यह शौप है तो अभी हम लोग है नवाब गंज में नवाब गंज में काफी अच्छा होटल पड़ता है अब बस वही पर हैं और सोचा रूख करके यहां पर कुछ था लेते हैं इनकी बहुत जो बहुत जो बहुत लगी थी तो अभी और कर दिया है गया लेने के लिए फ्राइड राइस और काफी अच्छा ओटर लें यहां पर में जो मैं भुगा था तो यहां पर साधी थाल ख दोस्तों फ्राइड राइस आ चुकी है यह देखें और अभी हम लोग फ्राइड राइस खने जा रहें काफी अच्छा टेस्ट है इसका और फिफ्टी का हाफ है यहां पर चलिए विफिन साब तो अभी हम लोग बाहर निकल आएं यहां पर देखें आइस क्रीम वगएरा और सारी चीज़ें मिलती हैं यहां पर बहुत भीर भाग ऐसी है काफी लोग रुपते हैं तो काफी अच्छा है यहां पर अगर आप लगनों से कानपूर या कानपूर से ल अभी वापिस जा रहे हैं हम लोग लखनों के लिए और सुबही आ गये थे यानि कि हम लोग यहां पर जो कानपूर में बहुंच गये थे करीब देड़ बजे लेकिन वाकई में आज गूगल ने बहुत गुमाया कानपूर में और एक ही जगे पर तीन दीन बार घूमें हम लोग बड़ा मूट खराब हो रहा था लेकिन क्या करें फिर उसके बाद जगा मिली जो हम लोग धून रहे थे लेकिन संडे की वज़े से आज वह बन थी तो अभी आ गया यहां पे टॉल जो लखनोर कानपूर के बीस में पड़ता है तो यह टॉल आ चुका है और यहां प कि खा दूँगा तो मेरे प्यारे प्यारे वीवर्स यह ब्लॉग आपको कैसा लगा मझे कमेंट में लिख करके जरूर बताइएगा मैं ज्यादा कुछ बना नहीं पाया लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि इतना दूर आया हूं मैं कानपूर तो कुछ न कुछ तो जरूर मैं श बस जो टोल का जो शिफ्ट ली थी मैंने 110 रुपए की थी वो और उसके बाद वो कहीं खो गई रास्ते में उड़ गई शायब शीचा कोला हमने उसके बाद वापसी में जब आए हम वहां पर तो मिल नहीं रही थी तो मैंने उसको बताया जो बंदा वहां पर बैठा हुआ काफी अच्छा काफी बढ़िया आदमी थी तो उन्होंने बोला कोई रिकत नहीं है मैं अभी देख ले रहा हूं गाड़ी का नंबर देखा और वो लखी कि आप ले चुके हैं हमने का बिल्कुम सर लिया आता है कभी तो भी हो जाती है इसी बात है तो अभी घर चल रहे है लगों रास्ते में बस पॉज़ादा टाइम नहीं लगेगा अधा कौन घंटे में पहुंच जाओंगा तो आज के वीडियो यहीं पर खतम करते हैं दूस्तों हसते रहें खुश रहें और हमरा लक्यों मस्ती चैनल देखते रहें मिलते हैं एक नए व्लॉक में कुछ नया क करते हुए कुछ नया दिखाते हुए तक तक के लिए जाज़त दीजे जैहीं बंद मात्रा